Good morning friends, welcome to my channel और आप सभी का मेरे इस चैनल पे स्वागत है। तो आज आप सब देख रहे हैं कि यहाँ पर टेबल पे ये कोकोनट शेल रखा हुआ है, जो काफ़ी टाइम से मैंने स्टोर करके रखा हुआ है। एक्चुअली इससे हम कुछ नया बनाने वाले हैं। तो बट जो आज की चीज़ है उसमें हम जो बना रहे हैं, हमको उस चीज़ के, उसको बनाने के लिए हर चीज़ नई चाहिए। तो बेसिकली उसके लिए हमारे पास चीज़ें तो वो हैं जो डिकम्पोज हो जाएं अच्छे से, उनको नुकसान हो रहा है। और वो क्यों हो रहा है? क्योंकि हम कुछ चीज़ों का, ऐसी चीज़ों का यूज़ करते हैं जो हमारे पृथ्वी के लिए अच्छी नहीं है। इवन अभी थोड़े दिन पहले तक प्लास्टिक का यूज़ बहुत ज़्यादा होता था, बट थोड़ी अवेयरनेस के कारण अब प्लास्टिक का यूज़ काफ़ी कम होने लगा है। Not hundred percent but fifty percent plastic का यूज़ कम हो गया है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम जो भी कुछ करते हैं, जो कुछ चीज़ें हमारी लाइफ में डे बाय डे यूज़ करते हैं, तो उसमें जब ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें इको फ्रेंडली होंगी तो वो हमारे एनवायरनमेंट के लिए ज़्यादा अच्छी रहेंगी। हमारा जो पॉल्यूशन है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और जब भी हमारा जैसे नॉट इवन सॉइल पोल्यूशन बल्कि वाटर पोल्यूशन भी है, उससे होता है। फिर अगर जो चीज़ें हमारी मिट्टी में जाती हैं जो डिकम्पोज नहीं हो पाती हैं उनको जलाते हैं, फिर उससे एयर पोल्यूशन भी क्रिएट होता है। तो ये जो पोल्यूशन है उसकी वजह से हमारे हेल्थ को बहुत सारा नुकसान पहुंचता है। तो उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं कुछ डिफरेंट बनाने वाली हूँ। ऑब्वियसली ये waste waste out of best है, बट यहाँ पे ऐसा सब कुछ न्यू है कि जिसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं बनाने वाली हूँ आज राखी, वो भी एकदम इको फ्रेंडली राखी जो इजी टी इजी टू डिकम्पोज होगी। <laughs> सॉरी, जो अभी इसका तो हम रीयूज़ कर लेंगे क्योंकि कोकोनट का तो यूज़ कर लिया, स्वीट बना के, चटनी बना के, लेकिन जो ये कोकोनट शेल है ना, इनका भी हम कुछ यूज़ करने वाले हैं। तो उसके लिए अभी आप देखेंगे कि मैं कैसे यूज़ करती हूँ इसको। इससे बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें बनती हैं, वो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगी कि आप इससे क्या क्या बना सकते हैं। और डीआईवाई करके आप थोड़े टाइम के लिए, बेसिकली कैसा होता है ना, हम मार्केट से कोई भी सामान लेकर आते हैं और हमारा वो नेचर होता है, थोड़े दिन हम उसको घर में रखते हैं, फिर वो चीज़ें हमें पुरानी लग, लगने लगती हैं, हमें नहीं अच्छी लगती हैं, फिर हम कुछ और लेकर आ जाते हैं। तो ऐसे हम सभी के साथ होता है कि हम बहुत टाइम तक वो एक ही चीज़ को नहीं ऐसे देख सकते हैं। देख तो सकते हैं बट वो जब ओल्ड हो जाती हैं तो थोड़ा लगता है कि नहीं अब चेंज कर देना चाहिए, ऐसा होता है। तो अभी इस इस जो भी सेल है इससे मैं बनाने वाली हूँ राखियाँ। तो राखी कैसे बनाएँगे वो मैं आपको दिखाऊँगी, बट राखी बनाने के लिए आपको नई नई चीज़ों का यूज़ करना पड़ेगा। तो जब हम, क्योंकि राखी है तो राखी ऐसे पुरानी चीज़ों से तो बना के नहीं आ, आ, वो कर सकते। तो राखी को हाँ, मैंने हर चीज़ नई है बट वो डिकम्पोजेबल है, तो वो डिकम्पोज हो जाएगी अच्छे से, आपके एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं देगी। वैसे बहुत सारे लोगों को होता है कि वो राखी कलेक्ट करके रखते हैं, हर साल की राखी को डिब्बे में बंद करके रखते हैं। मैं भी करती हूँ, एवरी ईयर की राखी जो होती है वो इकट्ठा करके रखती हूँ। तो ये राखी अगर आप इकट्ठा करके भी रखते हैं तो ये कभी ख़राब नहीं होगी, ये एज it is ही बनी रहेगी। तो राखी बनाने के लिए हमें और क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो हम आपको बताते हैं। दूसरी चीज़ क्या लगेगी राखी बनाने के लिए, हमें कलावा चाहिए। तो ये है हमारे पास कलावा मौली, जिसको बोलते हैं पवित्र धागा। तो इस ये लिया हुआ है मैंने, ये हम थोड़े थोड़े से जो जूट जो है वो कट कर लेंगे। वो इजी कट हो जाते हैं, बहुत इजी टू कट है ये सारे जूट्स। तो आप इसका कोई सा भी पार्ट्स ले सकते हैं। जैसे इसका मैं कुछ और बनाऊंगी वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी, लेकिन जो बाकी छोटे-छोटे जूट्स हैं ना वो मैं राखी और बताती हूँ कि वो कितना इजी है बनाना। इसको हमने ले लिया और इससे ऐसे ऐसे शेल, क्योंकि आ, ये राखी जो है बिल्कुल ही डिफरेंट होगी मार्केट में मिलने वाली राखियों से। तो इसको मैंने ऐसे कर लिया। अभी इस पे और क्या करने वाले हैं हम वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे इसका राउंड बनाने के लिए ना मुझे यहाँ पे ग्लू लगाना पड़ेगा, बट ग्लू लगाने से पहले मुझे इसमें एक और काम करना पड़ेगा कि मुझे एक कलावा लेना पड़ेगा और उस कलावे से ही मैं राखी को पहले ही अटैच कर दूंगी, जिससे राखी निकल नहीं पाए। तो जब आप राखी बना राखी लेते हैं तो आप राखी बांधने के हिसाब से अपने साइज़ की जैसा भी आपको लगे कितना लंबा चाहिए उतना लंबा आप धागा ले सकते हैं। तो मैंने ये इतना बड़ा धागा ले लिया है और इसके दोनों साइड में मैं नॉट लगा देती हूँ। अभी एक ही साइड में लगाती हूँ क्योंकि धागा आगे पीछे। सेंटर पॉइंट पे मैं इसको थोड़ा सा ग्लू लगाने वाली हूँ और इस ग्लू लगाने के साथ ही साथ यहाँ पे मैंने जो कोकोनट रोल किया हुआ है इसके फाइबर को, इसको यहाँ पे करके ऐसे रोल कर दूँगी। ठीक, आप देख सकते हैं ये कोकोनट यहाँ पे ऐसे रोल हो गया, चिपक गया यहाँ पे ऐसे है कोकोनट। अब इसको हम कैसे कोकोनट शेल में कैसे कोको जिससे कि आपको ऊपर से लगे कि ये ओरिजिनल कोकोनट है, तो उसके लिए हम इसको कटिंग कर लेंगे छोटे-छोटे पार्ट में। इस वाले पोर्शन को ऐसे सारे फाइबर्स को ऐसे लेके और हम इनको कट कर लेंगे, छोटे छोटे फाइबर्स, ठीक है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं इन सबको ऐसे एक साथ मैंने ले लिया है और अभी मैं क्या करने वाली हूँ, ये शेल को इसके ऊपर इस, इस जो ये फाइबर है उसको मैंने जो ये नीचे एक कोकोनट शेल आपको थ्रेड के साथ बना के दिखाया उसके ऊपर मैं इसको स्टिक करने वाली हूँ। तो ये ऐसे किया और इधर थोड़ी देर पकड़ के रखेंगे और फिर दूसरे साइड भी ऐसे ग्लू लगाया और उसके बाद जो इधर मैंने और इकट्ठा करके रखा है वो मैंने इसके ऊपर लगा दिया और उसके बाद इनको ऐसे हम रोल कर देंगे, ऐसे ऐसे। तो अभी आप देख सकते हैं कि ये ऐसे रोल हो गए हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट हैं, हाथ में कहीं से भी नहीं चुभेंगे और आपको देखने में भी बहुत ही अट्रैक्टिव लगेंगे। अभी तो ये स्टार्टिंग है इसका जो ये बन रहा है, तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये कैसा दिख रहा है, दिखने में तो अलग सा लग रहा है, बट ये बहुत ही क्यूट सा लगता है। सामने से आप देखेंगे जब इस Rakhi को तो ये आपको बहुत ही प्रिटी Rakhi दिखने वाली है। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि ये Rakhi कैसे बनने के बाद कैसी दिखती है। क्यूट से Rakhi, और ये ऐसे चुभता नहीं है कहीं पे भी, कुछ नहीं करता है, इचिंग भी नहीं करता है, चुभता भी नहीं है, कुछ भी करो आप, क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं इसके ऊपर के रेशे। अब इसको हम इधर से यहाँ से इसमें वो ये पर्ल को अंदर डाल देंगे। तो ये हो गई। और इसके ऊपर अब आप कुछ मैसेज लिखना चाहें तो वो भी लिख सकते हैं, या फिर अभी आपको जो भी इस पे एक्स्ट्रा थ्रेड दिख रहे हैं ना, उनको ऐसे काट देना है इनको। ये बन गया। अब इसके ऊपर कुछ मैसेज लिखना है तो हम वो मैसेज भी लिख सकते हैं। अभी ये हुआ यहाँ तक।
ये जो छोटी सी Rakhi है, इस पर हम क्या लिख सकते हैं? ओम भी लिख सकते हैं। कुछ अगर ऐसे बनाना है मेरे प्यारे भैया, वो भी लिख सकते हैं। तो आप इसमें से कोई सा भी कलर ले सकते हैं और उससे आप इस पर अपनी कलाकारी कर सकते हैं। अभी वो कलाकारी करने के लिए मैंने आ, ये है सिरेमिक कोन, जिससे कि मैं हम्म, हम्म, तो ये सिरेमिक कोन से हम इस पर लिख देंगे ओम। तो आप देख सकते हैं इस पर ये ओम लिखा हुआ है और ये Rakhi बहुत ही क्यूट सी दिख रही है। तो।